पुलिस सीधे अपनी फोर्स को लेकर पहुँच जाएगी काल भैरव मंदिर और इस बास से राज गुरू काफी परिशान होगे दरसल ऐसा सच है जो राज गुरू सबसे छपा रहे हैं लेकिन अभी किसी को बता नहीं रहे कि आखिर कौन सा सच है इसके साथ ही आप ये भी देखेंगे कि जैसे ही वो पुलिस मंदिर का दर्वाजा खोलेगा अंदर से कुछ ऐसा देखेगा जिसे देखकर सबके होश उड़ जाएंगे यहां तक कि किसी को यकीन भी नहीं होगा कि या क्या दिखरा है और यह सब आपको देख देखेंगे को मिलने वाला है आज रात आने वाले एपिसोड में इसके साथ ही हम आपको ये भी बता देते हैं कि भीते एपिसोड में आपने क्या कुछ खास देखा है जहां अभी तक आपने देखा है कि कनगड़ के बड़े युवराज यानि यश्की मौत हो जाती है और इससे वीर काफी दुखी भी हो जाता है दर असल तो साल पुराना श्राप आज भी उनके यहां खतम नहीं हुआ है और इसके साथ ही रानी माता और राज माता भी काफी परिशान रहती है उनके वंश का हर लड़का 30 वर्ष के उम्रे में मर जाता है इसके साथ ही आपने ये भी देखा कि इन सारी चीजों से अरजना कितनी हैरान होती है दरसल उसे ये नहीं समाढ़ जाता है कि आखिर ये सब क्या हो रहा है घर पे उसी दौरान पहुँच जाती है पुलिस जी से देख कर सब लोग और भी ज़दा इहरान हो जाते हैं और नाराज भी हो जाते हैं क्योंकि काल भायरों के श्राप में कोई भी पुलिस घर भे नहीं आ सकती है लेकिन इस बार कुछ अलगी होता है दरसल रानी मा की इजाज़त फे पुलिस को सब कुछ करती है जो हो करना चाहती है लेकिन इसी दौरान राज गुरू सब को रोब भी रह होते हैं जलाल पलेत न अबन्स